CBSE result का वेट कर करके दिमाग ख़राब हो गया हमारा भी और बच्चों का भी। बच्चे मतलब बच्चों का वो सीन हो रहा है, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, कब आएगा रिजल्ट कुछ पता नहीं चल रहा है। मैं यहाँ पर जैसे कि चेक कर रहा हूँ और जो कुछ हमारे सूत्र भी हैं, गुप्त सूत्र, उनसे ये पता लग रहा है कि रिजल्ट कभी भी आ सकता है। Very soon, very soon, very soon. कल भी मैंने बताया था कि रिजल्ट आपका आने वाला है। कुछ चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए, मैं आराम से बैठ के बताता हूँ आपको। रिजल्ट से पहले आपको कुछ बातें पता होनी चाहिए। देखो, एक तो बात ध्यान रखना, बहुत से बच्चे पूछ रहे थे सर कितने नंबर पे पास होते हैं, तो 33% नंबर लाने होते हैं आपको टोटल के। बारहवीं में थ्योरी में अलग पास होना पड़ता है, प्रैक्टिकल में अलग पास होना पड़ता है। लेकिन टेंथ के बच्चों का पास होना बहुत ही आसान है, क्योंकि टेंथ के बच्चों को एक्चुअल में थ्योरी और प्रैक्टिकल मिला के पास होना पड़ता है। तो टेंथ की, टेंथ की क्लास में फ़ेल होना बहुत ही रेयर होता है, बहुत ही कम बच्चे फेल होते हैं, इसलिए टेंथ का रिजल्ट भी 95% तक चला जाता है इजीली। लेकिन बारहवीं का रिजल्ट 85, 87, 89 तक रहता है, 90% तक चला जाता है। उसका कारण यही होता है कि बारहवीं में थ्योरी और प्रैक्टिकल में अलग-अलग पास होना पड़ता है। अब आप कहोगे सर पिछले सालों का रिजल्ट कितना रहा ये बता दो आप हमें। तो पिछले सालों का रिजल्ट मैं आपको बताऊंगा, पर उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि टेंथ के जो बच्चे भी पढ़ रहे हैं वो अब जो टेंथ में आए हैं उनको अपनी तैयारी कैसे करनी है। अब जिनका एग्जाम हो गया उनका तो हो गया, उनके बारे में बताऊंगा अभी मैं आपको कि 2023, 2022, 2021, 2020, 2019 का रिजल्ट क्या रहा सीबीएसई का, ये बताऊंगा मैं आपको। और इस साल कितना रह सकता है ये भी बताऊंगा, और कब रिजल्ट आ सकता है ये बताऊंगा। लेकिन जो दसवीं के बच्चे हैं, अभी मैं मार्केट जा रहा था और मुझे किताब मिली, ये है Gurukul Oswal, Gurukul by Oswal publication. और ये बुक भाई इतनी बढ़िया है, ये बुक आप ज़रूर ले लो। ये है रामबाण बुक एक तरह से, क्योंकि इसमें सारे सब्जेक्ट हैं, English, mathematics, standard, science, social science. Last 10 years solved paper CBSE class 10th solved हैं, चैप्टर वाइज हैं और 4 सब्जेक्ट हैं। मतलब अगर आप इस बुक को ले लोगे तो आपको इस बुक पर, इसके बुक के बाद कोई दूसरी बुक पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसमें क्या-क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ। इसको आप प्रमोशन मत समझना, ये बुक मैं अपनी कोचिंग में बच्चों को करवा रहा हूँ तो बहुत अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं पेरेंट्स के भी। प्रैक्टिस पेपर हैं solved, last minute secret unveiled हैं, answer with in depth explanation है, सिलेबस पूरा नया कवर किया गया है। और लास्ट मिनट में आप रश नहीं करना क्योंकि ये बुक मिलनी थोड़ी मुश्किल हो रही है मार्केट में इस टाइम। और इसके अलावा इस बुक का जो प्राइस है बहुत रीजनेबल रखा गया है, लेकिन जो मैं लिंक दूंगा अगर वहाँ से आप लोगे तो आपको और भी फ़ायदा होगा। 2025 के लिए, ये एक बार दिखा दीजिए आप, 2025 के लिए लेटेस्ट सिलेबस है। तो अब आपको बुक के बारे में स्कूल के टीचरों पर डिपेंड होने की जरूरत नहीं है या किसी ट्यूशन टीचर पर, आप ये बुक ले लीजिए, मेरी रिकमेंडेशन है। दसवीं में मेरा मानना है जो बच्चा इसको पढ़ लेगा उसका झींगा लाला है। अब आते हैं वापस बात पर। ये तो मैंने, मुझे बुक दिख गई सामने, मैंने बता दिया आपको इसलिए कि रिजल्ट कितने कितने परसेंट आया लास्ट सालों में। तो अगर मैं बात करूं 2019 की, 2019 जबकि कोविड नहीं आया था तो 83.4% रिजल्ट था <clears throat> CBSE का। और अगर मैं बात करूँ 2020 की तो 88.78, 2021 में 99.37, 2021 कोविड ईयर जब पेपर कैंसिल करवाए थे हमने, याद कर लो, भूल मत जाना कोई भी। और पेपर कैंसिल के लिए मुझे बहुत स्कूल में जाना पड़ा था, मुझे कोविड हो गया था और I was hospitalised. इस बात को पुराने बच्चे अगर वीडियो देख रहे होंगे तो बता देंगे, आप लोग शायद फील नहीं कर पाओगे इस बात को। उसके बाद 2022 में 92.7% रिजल्ट आया और 2023 में 87.33% रिजल्ट आया, 87.33। तो अब रिजल्ट कितना आ सकता है? मेरे हिसाब से इस बार रिजल्ट जो है सीबीएसई का 12वीं का 85 टू 90 के बीच में वेरी करेगा, और किस्मत अच्छी हुई तो 90 से ऊपर चला जाएगा थोड़ा सा। और अगर मैं बात करूँ 10वीं की तो 95 से आसपास 94, 95, 96, 97 इतना रिजल्ट 10वीं का रहेगा, क्योंकि 10वीं के पेपर बहुत ही ईजी आए थे इस साल और कॉपी चेकिंग भी 10वीं की बहुत लीनियंट हुई है। अब बात करते हैं कि रिजल्ट CGPA में आएगा कि बहुत कंफ्यूजन है इसमें। देखो 2023 में दिसंबर में सी, सीबीएसई का एक नोटिफिकेशन आया था जो मैंने आपको दिखाया भी था पहले। उसमें सीबीएसई ने कहा था ना तो हम इस बार मेरिट लिस्ट बनाएंगे, ना टॉपर बताएंगे, ना हम कोई मार्क्स बताएंगे बच्चों के, हम CGPA में नंबर देंगे। और जब सीबीएसई से पूछा गया कि अगर आप ऐसा करोगे तो फिर जो कॉलेज एडमिशन देने के लिए परसेंटेज देखते हैं वो कैसे देखेंगे, तो सीबीएसई ने कहा था उस साल कि ये कॉलेज की जिम्मेदारी होगी कि वो उन मार्क्स से परसेंटेज निकाल ले बच्चों की कि हम CGPA देंगे और उससे परसेंटेज निकाल लेंगे। लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता कि मार्कशीट पर आपके मार्क्स नहीं होंगे। मार्कशीट पर आपके इंडिविजुअल मार्क्स तो होंगे सब्जेक्ट के, लेकिन टोटल मार्क्स नहीं होंगे। मतलब जैसे फिजिक्स की बात करें, प्रैक्टिकल में 30 में से मिलते हैं, तो अगर प्रैक्टिकल में 30 में से किसी बच्चे के 28 आए तो लिखे होंगे, थ्योरी में 70 में से उसके 50 आए तो लिखे होंगे, बट आगे उसका टोटल ना लिख कर CGPA लिखा होगा। और CGPA में एक फ़ायदा होता है कि nine eighty to ninety, seventy to eighty, sixty to seventy वालों की परसेंटाइल सेम रहती है उसमें। और CGPA से परसेंटेज कैसे फाइंड करते हैं ये भी मैं आपको बता चुका हूँ, फिर दोबारा बताता हूँ। अगर आप अपने CGPA को 9.5 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपकी परसेंटेज आ जाती है। मेरी वीडियो के बाद बहुत सारे यूट्यूबर्स ने वीडियो बनाई और उन्होंने मेरी एग्जैक्ट कॉपी करके आपको बता दिया कि 9.5 से मल्टीप्लाई कर दो, लेकिन उसका भी एक लॉजिक है। हर परसेंटेज 9.5 से मल्टीप्लाई होकर परसेंटाइल परसेंटेज नहीं बनती है, उसका एक नियम होता है, कानून होता है। CGA पेपर अगर आप एक डिटेल वीडियो चाहते हो तो कमेंट करिएगा और इस वीडियो को 1000 से ऊपर लाइक करिएगा तो मैं जरूर बनाऊंगा, उसमें बहुत मेहनत लगती है। तो आपको मैं कहना चाहता हूँ कि Exam Jankari चैनल इसलिए बनाया गया है, ये कोई व्यूज़ के लिए या किसी और चीज़ के लिए नहीं बनाया गया। इसका उद्देश्य बनाने का है आपको सही सूचना देना, आपको बचाना गल, गलत चीज़ों से, आपको बचाना मिस इन्फॉर्मेशन से, मिसलीडिंग से, इसलिए चैनल बनाया गया था, इसका उद्देश्य। और अभी तो हम इसमें, मेरा प्रयास है कि मैं और एग्जाम कवर करूँ, इसमें गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन की तैयारी बताऊँ आपको, जो भी चीज़ें होती हैं सारी बताऊँ। तो रिजल्ट की डेट आज देखिए 29 तारीख हो गई है, 30, फिर 1 2 3 4, तो मुझे लगता है रिजल्ट फर्स्ट वीक में भी आ सकता है, सेकंड वीक में, बहुत लेट हुआ तो थर्ड वीक में, इससे ज़्यादा लेट रिजल्ट नहीं होगा।
उम्मीद है रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा, क्योंकि लीनियंट कॉपी चेकिंग हुई है, तो मुझे नहीं लगता कि रिजल्ट कोई आपको निराश करेगा। और बोर्ड की एक बात समझ लीजिए आप, बोर्ड में नंबर हमेशा बच्चों की उम्मीद से ज़्यादा ही आते हैं, कम कभी नहीं आते। ये मैंने देखा है, जितना आप सोचते हो उससे ज़्यादा नंबर आते हैं, पता नहीं क्यों आते हैं। सीबीएसई मॉडरेट करती है थोड़ा बहुत रिजल्ट को। अदरवाइज देखिए हिमाचल प्रदेश का रिजल्ट आया एचपी बोस का कल, तो कितना कम रिजल्ट आया है, बहुत कम रिजल्ट आया। लेकिन सीबीएसई का रिजल्ट 80, 90 परसेंट, 95 परसेंट क्यों चला जाता है? तो ये खुशखबरी है आपके लिए। बट मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सब पास हो जाओगे आप। बहुत से बच्चे मुझे मैसेज करते हैं, सर सब पास होंगे क्या, सर सीबीएसई किसी को फेल भी करती है कि? हाँ भाई करेगी फेल। अगर आप कॉपी में कुछ लिखोगे नहीं, आप बिल्कुल खाली छोड़ के आ जाओगे दुर्भाग्यवश, कुछ गलती मान लो आप नहीं पढ़ पाए, ऐसा तो कोई बच्चा नहीं होता जो नहीं पढ़ना चाहता, तो भाई अगर आप लिखोगे नहीं तो सीबीएसई कहाँ से नंबर दे देगी आपको? भाई थोड़े बहुत में चल जाता है मामला उन्नीस बीस का, लेकिन इतना नहीं कि आप बिल्कुल इरिलीवेंट लिख के आए हो। एक कुछ बच्चे लिखते हैं सर मैंने कॉपी भर दी पूरी, मैं सब लिख के आया हूँ लेकिन पास हो जाऊंगा कि? भाई मैं नहीं बता सकता दोस्तों, जब तक मैं आपकी कॉपी ना देख लूँ मैं नहीं बता सकता। और ये इंडिविजुअल टीचर पे भी डिपेंड करता है कि वो आपको कितने नंबर देता है। जहाँ तक मेरी बात है, जब मैं कॉपी चेक करता हूँ तो मेरा प्रयास रहता है मैं किसी को फेल ना करूँ, और मैं पूरी जान लगा देता हूँ बच्चों को पास करने में। मेरा उद्देश्य यही रहता है कि बच्चा पास हो जाए। हालांकि मुझे कई बार इसके लिए डांट भी पड़ जाती है, हेड एग्जामिनर होते हैं, अरे अनुराग क्या कर रहा है, इस पर नंबर क्यों दे रहा हूँ सर, बच्चा है सर, कोई बात नहीं, चलिए चलिए। तो ये अपनी अपनी हैबिट होती है। मैं अगर होता तुम्हारा हेड एग्जाम मतलब सीबीएसई कंट्रोलर तो भाई, लेकिन रिजल्ट अच्छा आएगा। सीबीएसई एक चाइल्ड सेंटर्ड बोर्ड है, चाइल्ड सेंट्रिक बोर्ड है। सीबीएसई के बारे में कहा जाता है कि वो बच्चों को फेल नहीं करती है। बारहवीं में जरूर सीबीएसई थोड़ी स्ट्रिक्ट रहती है, और इस साल बारहवीं में फिजिक्स का पेपर बहुत हार्ड आया, तो उसके बारे में क्या ही कहूँ, आपको सब पता है। दर्द दोबारा निकल जाएगा बाहर, घाव अभी जिंदा है, घायल सब हैं फिजिक्स की वजह से। भगवान से प्रार्थना है कि फिजिक्स में सीबीएसई भर भर के नंबर दे, ग्रेस दे, और आप सब पास हो जाओ। सबको नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, ऑल the best.